Jugal Hansraj ने जब इंडस्ट्री में डेब्यू किया था तब अपने लुक्स को लेकर वो काफ़ी सुर्खियों में थे। Papa Kehte hai, Mohabbatein जैसी फिल्मों में जब लोगों ने उन्हें देखा तो उनकी खूबसूरती की बहुत तारीफ हुई और लोगों ने कहा कि ये इंडस्ट्री का नेक्स्ट रोमांटिक हीरो है। और हम सब जानते हैं कि इस इंडस्ट्री में रोमांटिक हीरोज़ कितने जल्दी पॉपुलर हो जाते हैं। Papa Kehte hai इतनी बड़ी हिट नहीं हुई थी, उसके गाने बहुत चले थे, लेकिन Mohabbatein फिल्म के बाद कहा जा रहा था कि jugal hansraj इंडस्ट्री का नेक्स्ट बिग स्टार बनने वाला है। और तो और Mohabbatein फिल्म के बाद jugal hansraj के पास जिस तरह से फिल्मों के ऑफर्स आ रहे थे उसे देखकर लोगों ने यही कहा। Mohabbatein के बाद jugal hansraj के पास एक नहीं, दो नहीं, 40 फिल्मों के ऑफर्स थे। उनके पास 40 फिल्में थी। ये 40 फिल्में उन्होंने साइन की थी और इनकी साइमल्टेनियस शूटिंग शुरू कर दी थी। अब जब किसी के हाथ में इतने प्रोजेक्ट्स होंगे तो कौन हिट नहीं होगा, कौन बड़ा स्टार नहीं होगा। ऐसा या तो गोविंदा के साथ हुआ था या jugal hansraj के साथ। तो jugal hansraj को जब लोगों ने इस फेज में देखा तो कहा ये नेक्स्ट बिग स्टार है, लेकिन शायद उनकी किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। उन्होंने ये 40 फिल्में जो साइन की थी उसमें से 35 फिल्में तो बन ही नहीं पाई। 4-5 फिल्में किसी बात के कारण ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी थी लेकिन रिलीज नहीं हो पाई। कुछ फिल्में बीच में ही अटक गई और कुछ फिल्में शुरू होने से पहले ही बंद हो गई। कह सकते हैं कि jugal hansraj के साथ ये बहुत बड़ा स्कैम उनकी किस्मत ने किया। jugal hansraj को Mohabbatein के बाद लोग देखना चाहते थे, लेकिन एक साल तक jugal hansraj इंडस्ट्री से गायब रहे क्योंकि वो इन्हीं फिल्मों की शूटिंग में बिजी थे और उन्हें लग रहा था कि ये साल जा रहा है लेकिन अगले साल से साल में 2-3 फिल्म तो मेरी आएगी ही। कुछ इस उम्मीद से वो आगे बढ़ रहे थे, लेकिन उनके साथ इतना बड़ा ये धोखा हुआ जिसने उनकी किस्मत को बर्बाद कर दिया। जहां एक तरफ कहते हैं कि जिन एक्टर्स के पास ज़्यादा फिल्में होती है वो एक्टर्स इंडस्ट्री में चलते हैं, वहीं jugal hansraj का करियर ज़्यादा फिल्मों ने ही डुबोया। आपको क्या लगता है, अगर ये 40 फिल्में jugal hansraj की बन जाती और ये फिल्में बनकर रिलीज़ होती तो क्या वाकई में jugal hansraj Sharukh khan को रोमांटिक हीरो के रूप में टक्कर देते अपने चॉकलेटी लुक्स के लिए? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।